अस्सलाम वालेकुम। Applications of plasma, ये लास्ट वाला टॉपिक है आपके इस चैप्टर का। इसके बाद ये आपका चैप्टर ख़त्म हो जाएगा। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये वाला इंपॉर्टेंट टॉपिक है। जितने भी शॉर्ट क्वेश्चंस पढ़े ना अभी तक, एक डिफाइन प्लाज्मा इंपॉर्टेंट है, नेचुरल और आर्टिफिशियल प्लाज्मा में फ़र्क इंपॉर्टेंट है, और ये सबसे अगर इन सब में देखा जाए तो applications of plasma सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और ये अमूमन शॉर्ट क्वेश्चन में ही आता है। अगर शॉर्ट क्वेश्चन में आया तो याद रखिएगा आपसे कोई चार एप्लीकेशन पूछेगा। कितनी एप्लीकेशंस? चार एप्लीकेशंस। तो इसका ना सवाल मुख्तलिफ तरीके से आ सकता है। मसलन वो कहेगा write down the applications, पहला जो वर्ड इस्तेमाल करेगा वो कहेगा एप्लीकेशन लिख दो। अगर एप्लीकेशंस नहीं लिखेगा तो ये कहेगा यूजेस। तो याद रखिएगा अगर यूजेस वर्ड आ जाए तो मतलब यही है कि एप्लीकेशन ही लिखनी है। और इसकी जगह पे अगर ये नहीं वर्ड आएगा तो इसकी जगह पे आ सकता है इंपॉर्टेंस। ये तीन वर्ड इस्तेमाल कर सकता है, importance of plasma. यह हमारे पास पास्ट पेपर में क्वेश्चन आ चुका है और अमूमन जो आ रहा था वो एप्लीकेशन ही पूछता है। अगर आपसे ये पूछ रहा write down the uses of plasma, plasma कहाँ कहाँ पे इस्तेमाल होता है, तो वो भी सेम यही है। इसके बाद अगर आपसे ये पूछ रहा है write down the importance of plasma, तो मतलब एप्लीकेशन ही पूछी हुई है। तो स्टार्ट करते हैं प्लाज्मा। सबसे पहली बात हम ज़मीन की बात करेंगे क्योंकि हमारे इर्द गिर्द कहाँ कहाँ पे प्लाज्मा इस्तेमाल हो रहा है। तो जो पहला इस्तेमाल है ना वो है फ्लोरिसेंट ट्यूब के अंदर। क्या होता है, ये जो हमारे घरों में आम लाइट लगी होती है इस तरह की बड़ी सारी, उसको कहते हैं फ्लोरिसेंट ट्यूब। अब फ्लोरिसेंट ट्यूब के अंदर हम प्लाज्मा को इस्तेमाल कर रहे होते हैं लाइट पैदा करने के लिए। अब होता क्या है कि आप जैसे ही करंट देते हो इस फ्लोरिसेंट ट्यूब को, प्लाज्मा पैदा होना शुरू हो जाता है, जिसकी वजह से लाइट पैदा होती है। जैसे ही करंट ऑफ किया, प्लाज्मा खत्म। सही है। तो पहला जो यूज है इसका, it is used in fluorescent tube, in fluorescent tube. ये फ्लोरिसेंट ट्यूब के अंदर हम इस्तेमाल कर रहे होते हैं। सही है। अब फ्लोरिसेंट ट्यूब में क्या होता है, when we apply electric current, जब हम इलेक्ट्रिक करंट को देते हैं तो हमारे पास जो दरमियान में गैस, इसके अंदर जो गैस पड़ी होती है वो प्लाज्मा में चेंज हो जाती है। सही। When we apply, ये when we give भी कर सकते हो, अप्लाई भी कर सकते हो, ये आपकी अपनी मर्जी। अप्लाई इलेक्ट्रिक करंट, जब हम इलेक्ट्रिक करंट अप्लाई करते हैं, electric current, the gas inside the tube, जो गैस मौजूद है, the gas inside the tube, inside the tube, tube के अंदर जो गैस होगी is converted, ये बदल जाती है इनटू प्लाज्मा, ये प्लाज्मा बदल जाएगी and produce light, and produce, और ये क्या पैदा करेगी, लाइट पैदा कर रही होती है। जैसे ही प्लाज्मा में चेंज होगी लाइट पैदा होती है। अब इसके पीछे लॉजिक क्या है, लॉजिक बेसिक्स है। देखो आप ये आगे वाले चैप्टर्स में जाके पढ़ोगे, इसमें जो गैस के एटम होते हैं ना, इस तरह गैस के एटम हो गए, अगर हमारे पास कोई इलेक्ट्रॉन यहाँ पे मौजूद है ना, ये देखो इस तरह मुख्तलिफ इलेक्ट्रॉन्स मौजूद होंगे। जैसे मैं इलेक्ट्रिक करंट देता हूँ ना तो ये वाला इलेक्ट्रॉन यहाँ पे जाता है, मे भी बाहर भी निकल जाए, यहाँ पे चला गया। जब ये दोबारा फिर वापस आता है ना तब ये लाइट एमिट करता है। तब ये क्या करता है, लाइट एमिट करता है in the form of energy, यानी एनर्जी एमिट करता है जब बाहर वाले शेल से अंदर वाले शेल में आता है। ये वाला बेसिकली काम हो रहा होता है, लेकिन हम आगे जाके पढ़ेंगे नेक्स्ट चैप्टर्स के अंदर तो हमें अच्छे तरीके से कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा असल में काम क्या हो रहा है। लो जी, इसमें जो वर्ड याद रखने हैं कहाँ पे इस्तेमाल हो रहा है, फ्लोरिसेंट ट्यूब के अंदर। इसके बाद जो सेकंड इसकी एप्लीकेशन है, इसको नियॉन साइंस के अंदर भी इस्तेमाल किया जाता है। कहाँ पे इस्तेमाल कर रहे होते हैं, नियॉन साइन में। It is used in neon sign, neon sign, इसको नियॉन साइन के अंदर इस्तेमाल किया जाता है। ये अमूमन दुकानों के बाहर जो नाम लिखा होता है ट्यूब को यूज़ करके, वो नियॉन साइन होते हैं। वो क्या होते हैं हमारे पास, नियॉन साइन। अब नियॉन साइन में सेम काम है, when we apply, जब हम करंट देते हैं ना तो इसमें प्लाज्मा बन जाता है। When we apply electric current, मैं सेम बातें लिख देता हूँ, इलेक्ट्रिक करंट the gas, जो गैस होगी, गैस इनसाइड the tube, मैं सेम बातें लिख रहा हूं ऊपर वाली से, inside the tube is converted into, tube is converted into plasma, ये प्लाज्मा में कन्वर्ट हो जाएगी और लाइट पैदा करेगी। एंड प्रोड्यूस, इसके आगे प्रोड्यूस लाइट लिख लो बच्चे, एंड प्रोड्यूस लाइट, और ये पैदा करेगी लाइट को। जो वो बातें मैंने ऊपर लिखी हैं वही सारी की सारी यहाँ पे मैंने लिख दी हैं। अगर कोई बच्चा सारे का सारा नहीं याद कर सकता, वो सिंपल क्या कहे जी, it is use in fluorescent tube, it is use in neon sign. इसके बाद में इसको कुछ इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट है या इलेक्ट्रिकल अप्लायंस कह सकते हैं, डिवाइसेस कह सकते हैं, यानी ऐसी चीज़ें जो इलेक्ट्रिसिटी पे चलती हैं उसके अंदर भी हम इसको इस्तेमाल कर रहे होते हैं। मसलन हमारे पास जो घरों में टीवी होता है, कंप्यूटर होता है, सही है, कुछ स्विचेस वगैरह होते हैं जिसमें प्लाज्मा का इस्तेमाल किया जाता है। हमारे नॉर्मली नहीं इस्तेमाल किया, कुछ फैक्ट्रीज वगैरह के अंदर इस्तेमाल कर रहे होते हैं, सही। It is used in electrical devices। मसलन हमारे पास सबसे पहले नंबर पर जो इलेक्ट्रिकल डिवाइस के अंदर हम प्लाज्मा यूज़ कर रहे होते हैं वह है जी कंप्यूटर। कंप्यूटर चिप्स बनाने के लिए हम इसको इस्तेमाल करते हैं। इसके बाद हम इसको इस्तेमाल करते हैं टीवी के अंदर। इसके बाद हम इसको इस्तेमाल करते हैं electrical pulse switches, electrical pulse switches. अब ये वो जो स्विचेस होते हैं ये अमूमन इस्तेमाल करते हैं फैक्ट्रीज वगैरह में, ये अमूमन ऑटोमेटिक होते हैं स्विच, SWITCHES। इसके बाद हम इसको इस्तेमाल करते हैं लेज़र बनाने के लिए, किसको बनाने के लिए? लेज़र। अब लेज़र क्या होती है? एक होती है लेज़र जो हम अमूमन इस्तेमाल करते हैं, जो घरों में हमारे छोटे बचपन में लेते थे, वो रेड कलर की निकलती थी शुआ, वो वाली लेज़र की बात नहीं कर रहा। जो ये वाली लेज़र है ये है उसी तरह की, लेकिन उसमें क्या होता था, पीछे लाइट लगी होती थी, लाइट की वजह से आगे को आपकी सारी की सारी रोशनी जा रही होती थी। लेकिन यहाँ पे लाइट नहीं होती, यहाँ पीछे प्लाज्मा होता है। यहाँ पीछे क्या होगा? प्लाज्मा होगा और वही आगे चीज़ जा रही होगी। इसके बाद ना हमारे पास जो इसका नेक्स्ट यूज़ है, इसको सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट की स्टेरिलाइजेशन के लिए इस्तेमाल किया जाता है। It is used for the sterilization of, for the sterilization, इसको स्टेरिलाइजेशन के लिए यूज करते हैं of surgical instrument, of surgical instruments. अब यहाँ पे ना मैंने लिखा जी स्टेरिलाइजेशन। स्टेरिलाइजेशन का मतलब होता है जरासीम से पाक करने के लिए, जरासीम से पाक करने के लिए। ये बच्चे हमारे पास है जी स्टेरिलाइजेशन। क्या प्रोसेस है? स्टेरिलाइजेशन। अब क्या मतलब सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट को स्टेरिलाइज करने के लिए? देखो अगर एक ऑपरेशन करते हैं ना, ऑपरेशन करने के बाद उस इंस्ट्रूमेंट में आप डॉक्टरों के पास कैंचियाँ वगैरह होती हैं, वो जो कैंची हो गई ना उसके अंदर क्या आ जाता है, मुख्तलिफ जरासीम वगैरह आ जाते हैं। क्या आ जाता है? जर्म्स वगैरह आ जाते हैं। अब इन जर्म्स को मारने के लिए हम क्या करते हैं, इसको एक मशीन के अंदर रखते हैं, सही है, मशीन के अंदर रख के सारे के सारे इंस्ट्रूमेंट को बंद कर देते हैं और वहाँ पर प्लाज्मा जनरेट करवा देते हैं। प्लाज्मा के अंदर हाई एनर्जी होती है, हाई एनर्जी होने की वजह से इसके ऊपर जो भी जर्म्स वगैरह होंगे वो सारे के सारे क्या हो जाएंगे, मर जाएंगे और आपका इंस्ट्रूमेंट बिल्कुल साफ हो जाएगा। और इस प्रोसेस को हम नाम देते हैं स्टेरिलाइजेशन। क्या नाम दे रहे होते हैं? स्टेरिलाइजेशन। इसके बाद ना इसको हम यूज़ करते हैं फूड प्रिजर्वेशन में। It is used in food preservation, food preservation, इसको फूड प्रिजर्वेशन में इस्तेमाल कर रहे होते हैं। अब फूड प्रिजर्वेशन, प्रिजर्वेशन कहते हैं महफूज करने के लिए, महफूज करने के लिए। अब मैंने थोड़ी देर पहले कहा जी प्लाज्मा के अंदर एनर्जी काफ़ी ज़्यादा हाई होती है, सही है, तो इसको इसीलिए हम इस्तेमाल करते हैं खुराक को महफूज करने के लिए। किस तरह खुराक को महफूज हो गए? देखो आप जिस चीज़ को खुराक मैं कहता हूँ सपोज किया आप किसी सब्ज़ी को महफूज करना चाहते हो, उस सब्ज़ी को इसके अंदर रख दोगे आप। इसके अंदर रखने के बाद क्या होगा, अंदर हाई एनर्जी होगी, प्लाज्मा की वजह से हाई एनर्जी पैदा हो रही होगी। अब आपकी पता है खुराक ख़राब क्यों होती है, इस चीज़ की रीज़न पता है खुराक ख़राब क्यों हो रही होती है, रीज़न क्या है? असल में ना दुनिया में कोई ऐसी जगह नहीं जहाँ पे बैक्टीरिया ना हो। Bacteria is present everywhere, bacteria हर जगह पे मौजूद है, खुराक के अंदर मौजूद है। अब कोई भी जगह नहीं आपके हाथों के ऊपर मौजूद है।
सही है, आपके हाथों के ऊपर मौजूद हैं। अब अमूमन बैक्टीरिया इंसान को नुकसान नहीं पहुंचाते हैं। मसलन किस तरह, आपने कोई भी चीज़ बगैर हाथ धोए खाई, आपके अंदर बैक्टीरिया गया, सबसे पहले जाएगा स्टमक के अंदर, स्टमक के अंदर हाइड्रोक्लोरिक एसिड रिलीज होता है, तेज़ाब वैसे जला देता है हर एक चीज़ को, सही है। तो वो आपको नुकसान नहीं पहुंचा रहे होते हैं। सबसे पहले आपके जो मुंह के अंदर ये सलाइवा होता है ना, ये खुद ही एंटीसेप्टिक है, याद रखिए ये जरासीम को खुद किल करता है, ये सलाइवा होता है, सही है। तो ये इंसानों को नुकसान ही, अगर इंसान के जिस्म में चला भी जाए तो आगे इम्यून सिस्टम है, वाइट ब्लड सेल्स ख़त्म कर देंगे उसको। अब खुराक जो होती है ना आपकी, ख़राब क्यों होती है, मेन रीज़न हम ये पढ़ रहे हैं, खुराक ख़राब क्यों होती है। अब आपकी खुराक के अंदर है मौजूद बैक्टीरिया, कौन सी चीज़ मौजूद है, बैक्टीरिया। अब जब बैक्टीरिया की जो ग्रोथ होती है वो ऐसा ऐसा बढ़ती है, जब बहुत सारे बैक्टीरिया पैदा हो जाते हैं जिसकी वजह से उसमें स्मेल आनी शुरू हो जाती है। याद रखिए उस वक्त बैक्टीरिया की बहुत ज़्यादा ग्रोथ हो जाती है और हम कहते हैं ये खुराक हो गई ख़राब। अब खुराक को ख़राब होने से बचाने के लिए आप क्या क्या काम करते हो? आपने ना पुराने ज़माने में कुछ लोग ये करते थे, गोश्त वगैरह को महफूज करने, जब फ्रिजें वगैरह नहीं थी, वो गोश्त को नमक लगाते थे, नमक लगाने के बाद उसको खुश्क बाहर हवा वगैरह के अंदर रख देते थे, गोश्त हो जाता खुश्क और काफ़ी दिन निकाल जाता था। अब खुराक को महफूज पता है किस तरह करते हैं, उठा के फ्रिज के ऊपर वाले खाने में रख दिया गोश्त, महीना महीना चलाते हैं उसको। अब हुआ क्या है, आप गोश्त को ऊपर वाले खाने में रख के काम क्या करते हो, क्यों नहीं ख़राब हो रहा है? असल में ना हर एक चीज़ का ऑप्टिमम टेम्परेचर होता है। इसी तरह जो बैक्टीरिया है उसकी ग्रोथ का भी एक ऑप्टिमम टेम्परेचर होता है, वो होता है हमारा एटमॉस्फेयर। जितना हमारे एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर है उतना ही होता है ऑलमोस्ट। अगर आप बाहर रखते हो चीज़ को ख़राब हो जाती है, फ्रिज में रखते हो ख़राब नहीं होती। अब होता यह है कि जब बहुत ज़्यादा ठंडी हो जाती है तो बैक्टीरिया की ग्रोथ रुक जाती है, क्योंकि उसको ऑप्टिमम टेम्परेचर नहीं मिल रहा है। जब ऑप्टिमम टेम्परेचर नहीं मिलेगा तो ग्रोथ नहीं होगी, जब ग्रोथ नहीं होगी तो वो चीज़ ख़राब नहीं होगी। अब यहाँ पे करते क्या है कि हमारा प्लाज्मा इसको ख़राब होने से बचाता है, जो जरासीम होंगे उसको किल कर देगा। और लास्ट वाला जो यूज़ है बच्चे, इसको हम यूज़ करते हैं इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन में। Plasma is used for the generation of electricity. Electricity, इसको इलेक्ट्रिसिटी की जनरेशन के लिए इस्तेमाल कर रहे होते हैं। तो किस तरह जो इलेक्ट्रिसिटी हम इससे पैदा करते हैं ना, the electricity produced from plasma, produced from plasma, जो प्लाज्मा से इलेक्ट्रिसिटी पैदा की जाती है is pollution free, is पॉल्यूशन फ्री। ये क्या होती है? पॉल्यूशन फ्री होती है। किस तरह पॉल्यूशन फ्री होती है? अमूमन ना कुछ इलाकों में ना करंट को बनाने के लिए कोयले का इस्तेमाल किया जाता है। जब कोयला को जलाओगे या पेट्रोल या डीजल वगैरह को जला रहे होते हो तो उसके जलने से धुआं पैदा होता है, जो हमारे इन्वायरमेंट को क्या कर रहा होता है, ख़राब कर रहा होता है। आपने एसिड रेन वगैरह पढ़ी होगी, एसिड रेन इसी वजह से होती है। अब देखो जो प्लाज्मा है इसमें कोई भी आपका धुआं वगैरह नहीं पैदा होता, जिसकी वजह से ये हमारे पास थोड़ा सा सेफ है और पोल्यूशन फ्री होता है। ये वाला मेथड क्या है हमारे पास, पोल्यूशन फ्री है। तो बच्चे इसमें ना जो मेन मेन बातें याद रखनी है, ये लफ्ज़ याद रखने हैं आपने। फ्लोरेसेंट ट्यूब है, नियॉन साइन में इस्तेमाल हो रहा है, इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस में इस्तेमाल हो रहा है, इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस का कुछ का नाम याद कर लेना, सही है। Surgical instrument, food preservation and generation of electricity, बस ये नाम याद करना है, बाकी आगे पीछे आपने खुद कहानी इसकी लिखनी होती है। तो यही हमारे पास आज का लेक्चर। Thanks for watching, अल्लाह हाफिज़।